Hello everyone, Shivshakti channel में आप सभी का स्वागत है। आज की जो वीडियो मैं बनाने जा रही हूँ ये ट्विन फ्लेम्स के स्ट्रगल के ऊपर है, ठीक है। जैसा कि आप सब, हम सब जानते हैं कि ट्विन फ्लेम्स की लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल होता है। किसी की लाइफ में हो सकता है कम हो, बट किसी की लाइफ में इतना ज़्यादा होता है कि वो स्ट्रगल करते करते एकदम से गिव अप वाली एनर्जी में आ जाता है या बहुत ज़्यादा अपने आप को अनसक्सेस फील करता है, बहुत ज़्यादा अनवर्दी फील करता है। ये आप किसी भी एज से ऐसा फील कर सकते हैं। हो सकता है आप बचपन से ये सारी चीज़ों को लेकर स्ट्रगल कर रहे हैं, स्पेशली आप अपने पेरेंट्स को लेकर हो सकता है, अपनी फैमिली को लेकर हो सकता है, अपने करियर को लेकर हो सकता है। मान लीजिए कुछ लोगों की फैमिली में कोई स्ट्रगल नहीं है, ठीक है, पेरेंट्स भी बहुत अच्छे हैं, आ, थोड़ा शोर हो रहा है पीछे, ठीक है, आप लोग इसको माइंड मत कीजिएगा। तो क्या आ, होता है, बहुत से लोगों के फैमिली बहुत अच्छी होती है, पेरेंट्स भी अच्छे होते हैं, बट कहीं ना कहीं करियर को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, हेल्थ को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, ठीक है। तो ये जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती जाती है और स्पेशली जब आपको पता चलता है कि आप ट्विन फ्लेम कनेक्शन में हो, तो आप शुरुआती तौर पे तो आप बहुत अच्छा फील करते हो, ठीक है, आपको बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल फील होता है, बहुत ज़्यादा आपको हीलिंग मिलती है इस कनेक्शन के बारे में जानकर, सब कुछ बहुत अच्छा लगता है। एक बार फिर से उमंग जाग जाती है आपके अंदर, सोया हुआ बच्चा जाग जाता है, खुशी की तरंग आपके अंदर दौड़ जाती है। बट जैसे ही जो जर्नी आपकी बढ़ती जाती है, स्ट्रगल आते जाते हैं, आते जाते हैं, आप चैलेंजेस आपके अगेन एंड अगेन आपके सामने रख दिए जाते हैं। हो सकता है ये पास्ट की कुछ चीज़ें हों जो बार बार आ रही हैं, कुछ लोग मनी को लेकर स्ट्रगल कर रहे हैं या कुछ लोग रिलेशनशिप को लेकर स्ट्रगल कर रहे हैं, कुछ लोग करियर को लेकर स्ट्रगल कर रहे हैं। किसी भी तरीके का स्ट्रगल ट्विन फ्लेम की लाइफ में होता ही होता है। और ये आपको ऐसा लगता है कि ज़िंदगी भर चलेगा क्या, क्या ज़िंदगी भर मैं ऐसा ही करता रहूँगा या करती रहूँगी? ऐसा नहीं है। आपको जो संघर्ष मिला है, ठीक है, बहुत से लोगों को ये भी रहता है कि कुंडली में लिखा है वैसा चेंज नहीं हो सकता। देखिए, आप अगर ट्विन फ्लेम कनेक्शन में हैं, आप स्पिरिचुअल जर्नी में हैं, ठीक है, तो आप कुछ भी चेंज कर सकते हैं, अपनी डेस्टिनी को चेंज कर सकते हैं। आपको वो ईश्वर ने वरदान दे रखा है, ऐसा नहीं है कि आप कुछ कर नहीं सकते हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों में आप जब फंसे हुए होते हैं, आपको नहीं समझ में आ, आता है कि ये क्या हो रहा है मेरे साथ, मैं कब तक स्ट्रगल करूँगी या करूँगा। ऐसे ही आपके काउंटर पार्ट के भी साथ हो सकता है। हो सकता है उन्होंने बचपन में बहुत स्ट्रगल किया हो या अपनी बढ़ती हुई एज के बाद उन्होंने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया हो, ठीक है। आप भी ऐसा फील कर सकते हैं, आपके साथ भी ऐसा हो सकता है।
तो ये स्ट्रगल करते करते एक, एक टाइम में आपको गिव अप वाली एनर्जी आ जाती है कि अब मैं ये काम नहीं कर सकती या कर सकता हूँ। वहीं से फिर से कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है, आप फिर से उठकर खड़े हो जाते हो, आपके अंदर फिर से उमंग जाग जाती है, क्योंकि ईश्वर नहीं चाहता है कि आप हार मानो, आप हाथ पे हाथ रख के बैठो, और ऐसा आप करते भी नहीं हो। अगर आप ट्विन फ्लेम हो, आप हाथ पे हाथ रख के बैठे बैठते भी नहीं हो। हो सकता है जब तक आपकी अवेकनिंग नहीं आई हो, आप बहुत लेज़ी रहे हो, बहुत ज़्यादा आप अपने आप को कुछ भी ना समझते हो, ठीक है, आप खुद पे फोकस ना करते हो, कुछ भी रीज़न हो सकता है, आप अपनी वैल्यू ना जानते हो, बट अवेकनिंग के बाद आप अपनी वैल्यू बहुत अच्छे से करना जान जाते हो, अपनी वर्थ को बहुत अच्छे से जान जाते हो, ठीक है। आप ऐसा नहीं फील करते हो कि अब मैं कुछ नहीं कर सकता या कुछ नहीं कर सकती, कुछ ना कुछ तो कर सकती हूँ, कुछ ना कुछ तो मैं भी कर सकता हूँ, ठीक है। बट ये चीज़ें आपके आगे एक टेस्ट की तरह रख दी जाती हैं ईश्वर की तरफ से। आपको बहुत ही ज़्यादा ऐसा लगने लगता है, आप बहुत ज़्यादा एक तरीके से आपको बहुत ही ज़्यादा ऐसा लगेगा कि चारों तरफ अंधेरा ही है, ठीक है, कहीं से कहीं कोई रोशनी नहीं है। एक टाइम में ऐसा लग सकता है, बट कहीं ना कहीं से एक आशा की किरण ज़रूर जागती है जब आप अपने इनर वर्क को लेते हो, इनर वर्क करते हो। अदरवाइज़ अगर आप इनर वर्क नहीं करेंगे, आप हीलिंग नहीं करेंगे, तो ये स्ट्रगल आपको बहुत ज़्यादा एक बर्डन लगेगा, ठीक है। आपको चैलेंजेस इतने अपने आगे इतना ज़्यादा बड़ा लगेगा कि आप अपने आप को बहुत छोटा समझेंगे। जैसे एक पहाड़ हो गया चैलेंज और आप खुद एक चींटी, ऐसा समझ सकते हैं। बट जब आप उस चैलेंज को एक्सेप्ट करते हैं, कुछ भी है आपकी लाइफ में, आप खुद को बदलने के लिए खुद को कमेंट कमिटमेंट देते हैं, खुद को आगे ले जाने के लिए आप खुद को ही हौसला देते हैं, ठीक है, खुद को ही पुश करते हैं कि नहीं आगे जाना है, तो आप पॉजिटिव चेंज देखते हैं अपनी लाइफ में हो। पर ये चेंज एकदम नहीं आता है, ठीक है, बहुत आपको स्ट्रगल करना पड़ता है। ट्विन फ्लेम की लाइफ नॉर्मल नहीं होती है, जो रियल में ट्विन फ्लेम्स होते हैं और हाईली स्पिरिचुअल जो सोल्स होती हैं उनको कुछ ज़्यादा ही स्ट्रगल करना पड़ जाता है। बहुत ओल्ड सोल होती हैं उनको भी कहीं ना कहीं ये चीज़ें फेस करनी पड़ती हैं अपनी लाइफ में। ऐसा नहीं है आपके लिए सारे दरवाजे बंद कर दिए गए हैं, आपके लिए दरवाजे सारे खुले हुए हैं। एक इल्यूज़न क्रिएट किया जाता है डिवाइन की तरफ से। जब तक आप अपना बेस्ट वर्जन नहीं बन जाते, आप एक स्ट्रॉन्ग की फॉर्म में नहीं आ जाते, बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं बन जाते हैं मेंटली इमोशनली, तब तक वो दरवाजे आपको ऐसे लगेंगे बंद हैं, चाहे वो मनी का हो, चाहे वो करियर हो, चाहे वो लव रिलेशनशिप हो, चाहे फैमिली हो, चाहे कुछ भी हो। पर जब आप उसको फेस कर लेते हैं, खुद की हीलिंग कर लेते हैं, तब आपके लिए ऐसे दरवाजे खुल जाते हैं, आपको लगता है कि ये तो सब कुछ मेरे लिए ही था, ईश्वर ने सब कुछ मेरे लिए तय कर रखा था। वहाँ तक पहुँचने के लिए जो स्ट्रगल आ रहे थे, जो आपके कदम कदम पे एक चैलेंज रख दिया था ईश्वर ने या रख रहे हैं अभी भी, कुछ लोग हो सकता है फेस कर रहे हैं, ठीक है। वो चीज़ें आपको बहुत टाइम बाद समझ में आती हैं। जो इस जर्नी में काफ़ी आगे चले आ, चले जाते हैं या बहुत आगे हैं, आपको बहुत समझाने की कोशिश करते हैं ताकि आप लोग गिव अप ना करें, आप लोग हिम्मत ना हारें, ठीक है, आप लोग डरें नहीं, क्योंकि जो आप लोग फेस करते हैं, जो आपके आपके साथ इस जर्नी में है, जो आगे हैं, वो लोग फेस करके उस प्रॉब्लम से निकल चुके हैं, इसीलिए आज आपको गाइड कर पाते हैं, आपको समझा पाते हैं, ठीक है। तो ये मत सोचिए कि आप ही अकेले इस स्ट्रगल में हैं या आपको ही चैलेंजेस मिलते हैं, नहीं, हर किसी को चैलेंजेस मिलते हैं। बट अगर एक ट्विन फ्लेम कनेक्शन है, ये डिवाइन गिफ्ट है आपके लिए, इसमें भी पेन है, तकलीफ़ है, बहुत सारी चीज़ें हैं, बट एक चांस है अपने आप को बदलने का, अपने आप को निखारने का, अपने आप को आगे ले जाने का, जो हर कोई सोल्स नहीं कर पाती हैं इस अर्थ पे, ठीक है। मान लो एक नॉर्मल पर्सन है, उसकी लाइफ में बहुत स्ट्रगल हैं, चैलेंजेस हैं, बट उसको वो पावर नहीं मिल पाई है जो वो खुद को बदल पाए, ठीक है। उसको जो मिला है उसी में खुश रहना है, वही सब कुछ करना है, या आगे क्या करना है क्या नहीं करना, कोई गाइडेंस कुछ भी नहीं, बस एक नॉर्मल लाइफ जी रहा है, चाहे वो अमीर हो चाहे वो गरीब हो, कैसा भी हो। बट आपका जो थॉट प्रोसेस है, आपका जो माइंड है, आप जब अलाइनमेंट के एनर्जी में आते हो, अलाइन होते हो, आपको बहुत सी चीज़ें क्लियर होती हैं कि आपको कहाँ जाना है, कहाँ नहीं जाना है, किससे बात करनी है, किससे बात नहीं करनी है, कुछ बातें हैं इंपॉर्टेंट किससे शेयर करनी है, किससे नहीं शेयर करनी है, कैसे खुद को बदलना है, ये सब चीज़ें आपके हाथ में हैं। तो जो स्ट्रगल आपको मिलता है उनसे डरना नहीं है, जो चैलेंजेस आपको दिए जाते हैं उनसे भी नहीं डरना है। आप मेहनत कीजिए, हिम्मत मत हारिए किसी भी तरीके से। और जो इस जर्नी में आगे बढ़ जाते हैं वो आपको ज़रूर हेल्प करने की कोशिश करते हैं, आपको गाइड करते हैं, कहीं ना कहीं से आपको एक हीलिंग दी जाती है कि ऐसा आपके साथ नहीं हो रहा है, जो ट्विन फ्लेम कनेक्शन में है उनके साथ हो रहा है, ठीक है। तो जो स्ट्रगल आ रहे हैं, हो सकता है आपको पेरेंट्स को लेकर बहुत ज़्यादा स्ट्रगल हो, आपकी मम्मी ने बहुत स्ट्रगल किया हो आपके साथ, आपके फादर ने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया हो, आपके भाई बहन ने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया हो आपकी फैमिली में, या आपके हस्बैंड वाइफ ने बहुत स्ट्रगल किया हो, आपके बच्चों ने बहुत स्ट्रगल किया हो, ठीक है। तो आप अकेले नहीं हैं, कुछ फैमिली ऐसे भी हैं जो ट्विन फ्लेम्स हैं, उनको फैमिली में भी ये सब चीज़ें देखने को मिलती हैं कि उनकी फैमिली भी कहीं ना कहीं स्ट्रगल कर रही है किसी ना किसी वे में।
तो जब एक ट्विन फ्लेम की अवेकनिंग आती है, अवेकनिंग स्टार्ट होती है, तो आपका पूरा एटमॉस्फेयर ही चेंज होता है, फैमिली का भी, ठीक है। सबका साथ में डीएनए एक्टिवेट होना, क्लिनजिंग होना, कहीं ना कहीं हर किसी की निगेटिविटी रिलीज़ होती है, क्योंकि आप उस पावर में आ रहे हो, आपका Aura कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होता जा रहा है। जहाँ आप होंगे वहाँ पॉजिटिविटी ही रह सकती है, निगेटिविटी नहीं रह सकती। अब वो निगेटिविटी किस तरीके से रिलीज रिलीज़ होती है, ये आपकी फैमिली पे डिपेंड करता है। किसी का बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा हो गया, किसी का बहुत ही ज़्यादा हेल्थ ख़राब हो गया, कोई मनी से रिलेटेड प्रॉब्लम आ गई, तो ये सारे क्या होते हैं, फैमिली से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलती हैं। या आपकी पर्सनल लाइफ में ही आप देखते हो आपके रिलेशनशिप ख़राब हो रहे हैं, ठीक है, आपको अलग किया जा रहा है। अलग इसीलिए किया जा रहा है आप अपने आप पर वर्क कर सकें। आपको अकेला इसीलिए किया जाता है ताकि आप इन सब चीज़ों को समझ सकें। आपके जो आसपास के लोग बनाए गए ना, वो आपको आपके अंदर की कमी दिखाने के लिए ही बनाए गए हैं। उनकी कोई गलती नहीं है जो आसपास के लोग आपको ट्रिगर कर रहे हैं, इवन आपके डीएम भी आपको ट्रिगर कर रहे हैं तो। क्योंकि अगर आपके अंदर गुस्सा होगा तो आपको नहीं समझ में आएगा कि गुस्सा है मेरे अंदर, बट सामने वाला जैसे ही गुस्सा करेगा आपको तुरंत समझ में आएगा कि ये गुस्सा मुझ पर कर रहा है। अब आपको ये कैसे पता कि वो गुस्सा कर रहा है, क्योंकि वो चीज़ आपके अंदर है, आपने उसको एक्सपीरियंस किया है। या आपके अंदर जो भी कमी होगी उससे रिलेटेड कोई ना कोई आपको ट्रिगर कर देगा। या आपको जेलसी बहुत है बट आप लोगों को दिखाते हो जेलसी मुझे नहीं है, बट सामने किसी को अगर जेलसी होगी आप तुरंत उस चीज़ को पकड़ लोगे, आप भी ट्रिगर हो जाओगे अगर हील नहीं हुआ होगा आपका इशू ये तो। और जैसे हील हो जाएगा आप बहुत ही ज़्यादा काम होंगे, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कौन किस एनर्जी में है, कौन निगेटिव एनर्जी में है, कौन पॉजिटिव एनर्जी में है, आपको इन सब चीज़ों में पड़ने की ज़रूरत ही नहीं होगी, ठीक है। तो स्ट्रगल जितना करोगे उतना ही आप निखरेंगे, ठीक है, खुद को निखार पाएंगे। जितना बिखरेंगे उतना ही निखरेंगे, आप खुद को निखार पाएंगे। टूटने का मतलब ये कभी नहीं है कि आप बिखरेंगे ही, टूटने का मतलब है फिर से निखरना। और ये हंड्रेड परसेंट डी एफ अपने आप में वो हिम्मत, वो ताकत के साथ आगे जब ले जाती है, वो चीज़ अपने आप में देख पाती है। ये सिर्फ कहने की बातें नहीं होती हैं। जैसे बताया गया स्ट्रगल होता है, यस होता है, स्ट्रगल के बाद बहुत लाइफ चेंज हो जाती है आपकी पूरी।
आपका प्लेस चेंज हो जाएगा, आपके फैमिली में आप उसमें चेंज देखेंगे, निगेटिव पैटर्न्स हो गए, निगेटिव बिलीफ सिस्टम हो गए जो आपके दादा परदादा से चलते चले आ रहे हैं आपकी फैमिली में किसी भी तरीके से, ठीक है, उन सब चीज़ों में पूरा एक तरीके से चेंज आ जाएगा। आपका कुछ ना कुछ करियर से रिलेटेड चेंज आ जाएगा, आपके रिलेशनशिप में चेंज आने लगेगा। होगा तभी जब आपका हीलिंग प्रोसेस बिल्कुल राइट होगा या आपको पता होगा कि मुझे कहाँ क्या हीलिंग करनी है अपनी, ठीक है। कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा सोल शॉक आना, ठीक है, ये बहुत डीप में जाकर ही आपको मिलता है ताकि आपके जो बहुत अंदर डीप वुंड्स हैं, ब्लॉकेजेस हैं, उनको सरफेस पे लाया जाए। और जब वो सरफेस पे आते हैं आपको लगता है कि अब बस, अब कुछ नहीं हो सकता। और जो इन सब चीज़ों को पार कर गया, जो इन सब चीज़ों को समझ गया, ठीक है, उसकी नैया पार हो जाती है। और जो हाथ पे हाथ रख के बैठ गया उसकी नैया वहीं की वहीं रुक जाती है। वैसे ऐसा बिल्कुल नहीं होता डीएफ, अगर आपकी अवेकनिंग हो गई है तो आप रुक कर बैठने वाले में से तो हो नहीं, ठीक है। आपको बैठने ही नहीं देगा डिवाइन, आपको इनर वर्क करा कर ही रहेगा और इनर वर्क आपको करना ही होगा, ठीक है। और फिर जब आपका हीलिंग हो जाएगा, ये स्ट्रगल ही आप जब पीछे जाकर देखोगे आप मुस्कुराएंगे, आप धन्यवाद बोलेंगे ईश्वर कि ये भी होना ज़रूरी था। अगर आज ये नहीं होता तो मैं आज यहाँ नहीं होती, खुद को नहीं बदल पाती, इतना स्ट्रांग नहीं बन पाती, समझ रहे हैं ना। तो अगर स्ट्रगल से आप गुजर रहे हैं, बहुत ज़्यादा चैलेंजेस को फेस कर रहे हैं, आप आगे बढ़ें, अपनी हीलिंग करें और जहाँ से आपको कोई गाइडेंस मिलती है उसको ज़रूर फॉलो करें और अपना इनर वर्क तो बिल्कुल भी ना छोड़ें, ठीक है। तो ये टॉपिक मेरे माइंड में पता नहीं क्यों आया, सो मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बना दिया। और ये स्ट्रगल आपके लिए भी नहीं होता है, आपके पर्सन के लिए भी होता है, ठीक है। बट आपको सेपरेशन में ये चीज़ें नहीं पता चल पाती हैं या आपको लगता है बहुत खुश हैं, बहुत हैप्पी हैं, तो एक बात आप अपने ऊपर भी ये रख कर देखिए, जब आप परेशान होते हैं तो आप गीत गाते हैं क्या? नहीं, आपको पता होता है आपकी परेशानी आपकी ही है, कोई सॉल्व नहीं कर सकता इसको, आप ही सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर वो लाइफ में खुश हैं, आपको दिख रहा है, ऊपर ऊपर दिख रहा है ये सब, ठीक है, बट अंदर से जो इंसान बहुत टूटा होता है ना, उसको फिर ये बाहर की दुनिया, चाहे वो पैसा हो गया, ठीक है, परिवार हो गया, चाहिए सब कुछ, ऐसा नहीं है कि चाहिए कुछ भी नहीं है, बट जब आप अंदर से ही खुश नहीं होंगे, आपके पास कुछ भी हो, आपको कुछ अच्छा नहीं लगेगा।
तो ईश्वर मतलब आपको जर्नी देकर कहीं ना कहीं आपका पेट खाली है, आप भूखे हो। अब इस पेट को भरने के लिए एक तरीके से एग्जाम्पल दे रही हूँ, तो आपको हीलिंग करनी ही होगी, इनर वर्क करनी हो, इनर वर्क करना ही होगा। जैसे आपको भूख लगती है ना, आपको तड़प होती है कि मैं ये कर लूँ, वो कर लूँ, ये खा लूँ, वो खा लूँ, कैसे भी मेरा पेट भर जाए। उसी तरीके से आपका कोई इशू ब्लॉकेज सरफेस होता है, आपके कोई एकदम से चैलेंज आ जाता है, आपको लगता है ये कैसे भी हील हो, कुछ ना कुछ करूँ मैं, ये करूँ वो करूँ, आप उसको करते हो और उसको पार करने, पार भी करते हो। कुछ को ज़्यादा टाइम लग जाता है, कुछ को कम टाइम लगता है, है ना। तो आपको अगर कुछ करना है तो वो है आपका, तो आप हीलिंग करिए अपना, ठीक है। जो अभी एग्जाम्पल दिया है आपको मैंने कि हाँ, जब आपको भूख लगती है तो आप तड़पते हो कि खाना मिल जाए, जब खाना आपको मिल जाता है आप शांत हो जाते हो एकदम, फिर आपको किसी तरीके का कोई भोजन नहीं चाहिए, चाहे आपके आगे छप्पन भोग क्यों ना लगा दिए जाएं। उसी तरीके से जब तक आपका वो इशू हील नहीं हो जाएगा आप ऐसे ही फड़फड़ाते रहेंगे, तड़पेंगे, बहुत ज़्यादा आपको पेन होगा। बट उस इशू को जब पकड़ के आप हील कर लेंगे, फिर आपको उससे लेकर जो भी चैलेंज दिया जाएगा, स्ट्रगल, आप बिल्कुल भी नहीं घबराएंगे, बिल्कुल नहीं डरेंगे। जो जैसा है आप वैसा ही एक्सेप्ट करते हैं और आपको आगे बढ़ने से फिर कोई नहीं रोक पाता है। जब तक पीछे हैं आप जर्नी में, स्ट्रगल चल रहा है, आपको थोड़ा सा पेन फील होता है, डर लगता है, जायज़ है, हर कोई इस चीज़ को फेस करता है। इसीलिए ये वीडियो बन, बन रहा है, पता नहीं क्यों बन रहा है, ईश्वर के द्वारा ही बन रहा है। ये टॉपिक मेरे माइंड में पता नहीं अभी आया जस्ट और मैंने वीडियो बना दिया आप लोगों के लिए। सो घबराइएगा नहीं, अपनी जर्नी में आगे बढ़ें और खुश रहें। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।